एक अकेला सुर्य कुमार यादव पूरी स्रिलंका टीम पर भारी जलादी पूरी अकेला यी लंका सुर्य कुमार यादव ने ठोक दिया साल 2030 का पहला T20 सतक स्रिलंका के खिलाप लगाए 16,4 और 6 के टीम इंडिया के बल्लेवास सुरिकोंगा यादर ने साल 2013 का पढ़ा T20 सतक ठोक दिया उनने सिलंका के गेंदबाजी को जम कर खबर ली और राज कोट में खेले गए तीसरी T20 इंटरल से मैच में राज किया उनने अपने केरियर का तीसरा सतक तोफानी अंदाज में पूरा किया सिलंका के गेंदबाजी को खिलाब उनने जम कर चोके छके लगा इस पारी में उन्होंने साथ चोके और नो चोके जड़े इससे पहले पूरे में खेले गए टीम को बैतर इस्तिती में पहुंचाया सुरकों आयादम में T20 इंटरल से केरिकर ने अपना तीसरा सतक मैच 45 गेंदों में पूरा किया जब उन्होंने पाकिस्ताने खिलाब सतक ये पारी खेली थी दूसरे T20 इंटरल सतक मैच में तोफानी अर्थ सतक जड़ा था साल 2013 का पहला इंटरल सतक नुजिलेन के बाए हाथ के बल्लेवाज डेवन कान में में जड़ा था दूसरी सबसे तेज T20 संचुरी सुरकों यादम ने इसी मैच में 26 गेंदों में आज सतक पूरा किया था इसके बाद सतक तक पहुंचने के लिए उन्होंने मैच 19 गेंदों का इस्तमाल किया जिसमें जैमकर चौके छक के राजकोड के दसकों को देखने को मिले भारत के लिए सबसे तेज दूसरा सतक है क्योंकि 35 गेंदों में रोवे सरमाई T20 इंटरेशनेट करिक्ट में सतक जड़ा हुआ है के लावन 46 गेंदों में सतक ये पारी खेली थी